Hello students, आज Class 6 Hindi Grammar में हम Chapter 7 जिसका नेम है संग्या उसके वारे में समझेगे जो शब्द किसी व्यक्ति, इस्थान, वस्तु और भाव का बोध कराते हैं उन्हें संग्या कहते है संग्या क्या है जिससे किसी व्यक्ति इस्थान वस्तू और भाव के वारे में पता चलता है उसे संग्या कहते है जैसे कि बच्चो या पिच्चर में देख रहे हैं आप राम खेल रहा है इसमें व्यक्ति कोन है खेलने वाला कोन है राम है राम एक व्यक्ति है तो व्यक्ति क्या है संग्या है सेकेंड है पिच्चर देख रहे हैं आप लाल किला लाल किला दिली में इस्थित है दिली दिली क्या है एक इस्थान है इस्थान जो क्या है संग्या तो यह क्या हो गया दिली इस्थान यानि की संग्या हो गई नेक्स्ट है लड़की पुस्तक पढ़ती है यहाँ पे पुस्तक क्या चीज है वस्तु है पुस्तक आप पिचल में पढ़ती हो लड़की पुस्तक पढ़ रही है यहाँ पे जो पुस्तक जो है वस्तु है और वस्तु क्या है संग्या है बुड़ापा किसी को अच्छा नहीं लगता बुड़ापा बुड़ापा क्या है ये भाव भाव प्रकट हो रहा है यानि कि वो जो बुजुर्ग है वो बुड़ी है तो उससे क्या है भाव प्रकट हो रहा है तो क्या हुआ बुड़ापा तो बुड़ापा वर्ड क्या होगे भाव और भाव क्या है संग्या परि संग्या के भेद संग्या तीन प्रकार की होती है व्यक्ति वाचक संग्या जिस संग्या शब्द से किसी विशेश व्यक्ति वस्तु अत्वा इस्थान का बोध होता है उसे व्यक्ति वाचक संग्या कहते हैं जैसे कि लता मंगेश कर बहुत मीठा गाती है यहां पर व्यक्ति क रहता है यहां इलावाद वर्ड क्या है वो इस्थान है तो यह क्या है व्यक्ति वाचक संग्या वह कल ताजमेल देखने गया ताजमेल भी क्या हो गया इस्थान हो गया यानि कि कल जो है ताजमेल देखने गया तो यह भी व्यक्ति वाचक संग्या है उप्योक्त वाक्यों मे लता मंगेशकर विशेस व्यक्ति का नाम है इलावा जो है वो विशेस इस्थाद का नाम है और ताजमेल भी एक विशेस इसमारक का नाम है ये सब्द क्या है व्यक्ति वाचक संग्या है अब आता है जाती वाचक संग्या जिस सब्द से किसी जाती के सभी प्राडियों और व बस्तो के वारे में पता चलता है, जैसे कि दिया है, खिलाडी खेल रहे हैं, यानि कि खेल रहे हैं, कौन है खिलाडी, खिलाडी में कोई भी हो सकता है, लड़की भी हो सकता है, लड़का भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, तो यहाँ पे खिलाडी दिया है, तो यह जाती इसमें भी कोई भी हो सकते हैं चात्र भी हो सकते हैं चात्राई भी बैठी हुई हैं तो यह क्या हो गया जाती वाचक हो गया उप्युक्त वाकियों में खिलाडी और चात्र चात्राई शब्द किसी विशेज व्यक्ति इस्थान या प्राडी के नाम की और संग्यत नहीं करते बलके खिलाडी और चात्र चात्राओं की साधरन जाती का बूद करा रहे है ये शब्द जाती वाचक संग्या है अब आता है भाव वाचक संग्या जिस सब्द से किसी व्यक्ति, इस्थान, अत्वा, वस्तु के गुड़, दोश, दशा, आदी का पता चलता है उसे भाव वाचक संग्या कहते हैं जैसे इस पहाड की उचाई अधिक है या देख रहे हैं परवत दिया हुआ है, पहाड दिया हुआ है उचाई, उचाई क्या हो गया? उसकी भाव हो गया, भाव प्रकट हो रहा है उससे तो ये क्या है भाव वाचक संग्या है इस आम में मिठास अधिक है यानि कि क्या मिठास मिठास क्या वर्ड है उसका भाव ट्रकट हो रहा है भाव वाचक संग्या है यहाँ पे उचाई और मिठास जो है पहाड और आम की अवस्था और गुड का बोध करा रहे हैं तो ये भा किसी एक जाती के व्यक्तियों वस्तूहादी के समदाय या समु का बोद कराने वाले शब्द समुदाय वाचक कहलाते हैं यानि कि समु गुरुभ वह कहलाता है समुदाय वाचक जैसे कि आप यहां पे देख रहें एक हौल में जो है काफी भीरड लगी होई है तो यहां पे जो सभी लोग जो एकहटे हो रहे हैं तो यह क्या हुआ समूव बनिया एक गुरुब बनिया तो यह क्या हो गया समुदाय वाचक हो गए नाटक खत्म होती ही दर्शकों की भीरड हौल स बाहर निकली तो यह भीड शब्द क्या है समुदाय वाचक संग्या है नेता जी के सम्मान में एक सभा आयोजित की गई यह सभा वर्ड क्या हो गया समुदाय वाचक हो गया मेच पर पुस्तकों का बंडल रखा हुआ है बंडल वर्ड क्या है बंडल समुदाय यानि कि बहुत सारी पुस्तकों का बंडल रखा हुआ है उपियोगत वाक्यों में भीड सभा और बंडल जो क्या है समुधाय वाचक संग्या है अब आता है द्रव विवाचक संग्या जिन संग्या शब्दों से किसी द्रव्य धातू या पधार्त आदी का बोध होता है उसे द्रव क्या पे हैं आपे क्या है द्रव्यवाचक सबसे अधिक चावल भारत में पैदा होता है चावल चावल क्या हो गया द्रव्यवाचक हो गया उपियुकते वाग्यों में लोहा दूद और चावल क्रमस क्या है धातू क्या हो गया लोहा दूद दूद क्या हो गया द्रव्य को दर्शाते हैं इसलिए यह द्रव्याचक संग्या कहलाते हैं बच्चों अभी तो हमने चैप्टर पढ़ा और समझा अब इसके कोशन इंसर को भी पढ़ेंगे फॉस्ट कोशन है संग्या किसे कहते हैं उधारण सहित लिखिए आंसर है जो शब्द किसी व्यक्ति इस्थान वस्तु और भाव का बोध कराते हैं उन्हें संग्या कहते हैं जैसे कि राम क्या हो गया व्यक्ति दिल्ली इस्थान पुस्तक हो गई वस्तु बड़ापाई हो गया भाव यह सब क्या है संग्या संग्या के कितने भेद होते हैं उनके नाम लिखिए संग्या के तीन भेद हो गया है उनके नाम लिखिये कुछ विद्वान की अनुसार संग्या को दो और भागों में बाटा गया है कौन कौन से हैं फरस्ट है समुदाय वाचक संग्या और दूसरा है द्रव्याचक संग्या अब लास्ट पोशन है जाती वाचक संग्या किसे कहते हैं उधारण सहित जैसे खिलाडी छात्र छात्राय कक्षा आदी अब आता है नेक्स्ट बुकवर को फरस्ट है संग्या किसे कहते हैं सही उत्तर चुड़िये तो अभी जैसे हमने आंसर में भी पढ़ा था क्या आएगा सही आंसर इसमें हमें पता लगाना है पढ़के फरस्ट है उन शब्द को जो क्रिया का बोद कराते हैं या उन शब्दों को जो व्यक्ति द्वारक किये गए कर्म का निश्चित समय बताते हैं या उन शब्दों को जो किसी व्यक्ति इस्थान वस्तुया भाव का बोद कराते हैं या इन में से कोई भी नहीं सही आंसर है बच्चो ग उन शब्दो को जो किसी व्यक्ति इस्थान वस्तु या भाव का बोद कराते हैं नेक्स्ट है संग्या के कितने भेदोते हैं वन टू थ्री या फोर सही आंसर है थ्री अब आता है नेक्स्ट समुदाय वाचक संग्या किसे कहते हैं उन संग्या शब्दों को जो किसी एक जाती के व्यक्ति वस्तुओं के समू का या समुधाय का बोध कराते हैं या उन संग्या सब्दों को जो किसी द्रव्य धातु या पधार्थ का बोध कराते हैं या उन संग्या सब्दों को जो किसी व्यक्ति विसेश के गुड़ों को बताते हैं या इन में से कोई नहीं सही आंसर है उन संग्या शब्दों को जो किसी एक जाती के व्यक्तियों वो वस्तुओं के समू या समुदाय का बोद कराते हैं नेक्स्ट है व्यक्ति वाचक संग्या किसे कहते हैं उन संग्या शब्दों को जिनसे भावो का ग्यान होता है या उन संग्या शब्दों को जिनसे किसी विशेज व्यक्ति वस्तु अत्वा इस्थान का बोद होता है या उन संग्या शब्दों को जिनसे व्यक्तियों के समुदाय का बोद होता है या इन में से कोई नहीं, सही आंसर है उन संग्या शब्दों को जिन से किसी विशेश व्यक्ति, वस्तू या इस्थान का वोत होता है मैक्स रहें, जाती वाचक संग्या किसे कहते हैं? उन शब्दों को जिसन से वस्तुओं की सही अवस्ता का ज्यान हो या उन शब्दों को जिन से किसी जाती विशेश से सम्बंदित सभी प्राडियों व वस्तुओं का वोद हो या उन संग्या सब्दों को जो इस्थान वा दूरी का वोद कराए या इन में से कोई भी नहीं सही आंसर है उन शब्दों को जिन से किसी जाती विशेश से सम्बंदित सभी प्राडियों एवं वस्तुओं का वोध हो नेक्स्ट कुशन आता है जिस सब्द से किसी व्यक्ति इस्थान अत्वा वस्तुओं के गुड़ दोश दशा आदी का ज्यान हो उसे क्या कहते है यहाँ पर दिये हुए उप्शन व्यक्ति वाचक संग्या या संग्या या भाव वाचक संग्या या जाती वाचक संग्या सही आंसर है संग्या नीचे दिये गई शब्दों मेंसे सही सब्दों चुनकर रिक्तिस्थान भरिये यहाँ पर आंसर दिये हुए और इन्हें सही सब्द को चुनकी हमें इसमें रिक्तिस्थान में भरना है क्पड़े सिलने वाले को डैश कहते हैं क्या कहते हैं दरजी तो सही आंसर है इसका दरजी कपड़े सिलने वाले को डरजी कहते हैं संगीत जानने वाले को डैश कहते हैं, क्या है इसका आंसर संगीत अग्ये, संगीत जानने वाले को संगीत अग्ये कहते हैं, गहने बनाने वाले को डैश कहते हैं, क्या कहते हैं, सुनार, गहने बनाने वाले को सुनार कहते हैं, कपड़े धोने वाले को डैश कहते हैं, क्या है लिखे वाक्यों में से संग्या च्छाट के लिखनी है यहाँ पे वाक्य दिये हुए और इसमें संग्या च्छाटनी है चडिया घोंसलो में रहती है यहाँ पे संग्या क्या है चडिया और घोंसलो नेक्स्ट है सीता कल दिल्ली जाएगी इसमें संग्या क्या है सीता और दिल नेक्स्ट है प्रयाग हमारा शहर है आंसर है क्या है इसमें प्रयाग और शहर नेक्स्ट है परिश्रम सफलता की कुंजी है इसमें संग्या क्या है परिश्रम सफलता और कुंजी नेक्स्ट किसान हल चला रहे हैं इसमें संगया है किसान और हल अब आता है next question नीचे लिखे वाकियों में भाव वाचक संगया भरिये भाव वाचक कौन जी संगया होती है जिससे भाव प्रकट होता है क्रिश्न और सुधामा की डैश प्रशिद है क्या आएगा इसमें भावाचक संग्या मित्रिता प्रशिद्य है बुद्ध ने डैश का उपदेश दिया क्या आएगा इसमें भावाचक संग्या अइंसा बुद्ध ने अइंसा का उपदेश दिया फिर है ताजमेल की डैश दर्शनिय है इसका क्या है आंसर सुनदरता ताजमेल की सुनदरता दर्शनिय है भावाचक संग्याओं में से उचित संग्या चाटके लिखनी है यहाँ पे जो है संग्या दी होई है इसमें से आपको जो सही है वो उसके सामने लिखना है कवी कवी की जो भावाचक संग्या होगा कवित्र फिर है यूवा यूवा का होगा भावाचक संग्या यौवन नेक्स्ट है गरम गरम का हो भावाचक संग्या गर्मी लास्ट वर्ड है जीतना, जीतना का भावाचक संग्या है जीत, थैंक्यू स्टूरेंट